Hello students, welcome to sbtechela. I am Saket Saksham and in this video I gonna discuss about present indefinite tense. इससे पहले वाली जो वीडियो थी उसमें हमने प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के अफर्मेटिव सेंटेंस पे थोड़ा बहुत डिस्कशन किया था और आज के वीडियो में नेगेटिव सेंटेंस पे डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा रिवाइज़ कर लेते हैं तो क्या-क्या हमने अभी तक किया है। ये जो है हमारी सिक्स्थ वीडियो है और इससे पहले जितने भी वीडियोस है, इससे पहले की जो चार वीडियोस थी वो इम्परेटिव सेंटेंस से रिलेटेड थी। तो अगर आप इस चैनल पे नए हो और पहली बार मुझे देख रहे हो तो इस क्लास को देखने के बाद आपको समझ में ये आ जाएगा कि आपको वो वीडियो देखनी चाहिए कि नहीं देखनी चाहिए, वो भी इसी चैनल पे मिल जाएगी। और अगर आप पहले से देख चुके हो, देख रहे हो पहले से भी वीडियोज़, तो उस हिसाब से भी देख लेना कि तुमने पुरानी वीडियो देख रखी है या नहीं देख रखी है। तो हम अभी जिस बारे में बात करने वाले हैं वो कुछ इस तरह से है कि assertive sentence, interrogative sentence, imperative sentence, optative sentence और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। ये पांच सेंटेंस होते हैं इंग्लिश में और मतलब बाकी जितने भी वाक्य बनते हैं वो सब इसी से मिला जुला के तोड़ मरोड़ के बन जाते हैं, ठीक है। तो ये पांच मेन सेंटेंस होते हैं जिसमें से इम्परेटिव के बारे में हम लोग डिस्कस ऑलरेडी कर चुके हैं। चार वीडियो में पूरा इम्परेटिव सेंटेंस ख़त्म हो चुका है और अब जो डिस्कशन हमारा चल रहा है वो असर्टिव और इंटेरोगेटिव के बारे में चल रहा है। अब जो हमारा डिस्कशन चल रहा है ना वो असर्टिव सेंटेंस और इंटेरोगेटिव के बारे में चल रहा है। तो अब असर्टिव और इंटेरोगेटिव दोनों साथ में चल रहा है। जैसे इंग्लिश में काल के मतलब समय के हिसाब से भूत, भविष्य और वर्तमान, यानी कि प्रेजेंट, फ्यूचर और पास्ट, ये तीन टेंस हैं हमारे, काल हैं हमारे, और इसमें अलग-अलग टाइप के चार-चार टेंस होते हैं। तो सबसे पहला जो हमने स्टार्ट किया है वो है हमारा present indefinite tense. Present indefinite tense यहाँ पे जो लिखा हुआ है जल्दी जल्दी से पढ़ के बता देता हूँ क्योंकि ये रिवीजन है, उसके बाद निगेटिव वाला हम डिस्कस करने वाले हैं। तो इसकी पहचान हम कैसे करते हैं, तो जिन हिंदी वाक्यों के अंत में ता है, ती है, ते है इत्यादि का होना पाया जाता है, ऐसे वाक्य प्रायः प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के होते हैं। अब यहाँ पे प्रायः लिखने का अभिप्राय ये था, मतलब प्रायः इस वजह से लिखा गया है क्योंकि कई बार ऐसा भी होता है कि पैसिव वॉइस में होता है तो उसमें भी ता है, ती है, ते हैं देखने को मिल जाता है, लेकिन वो प्रेजेंट इंडेफिनिट का नहीं कहा जाता, वो पैसिव वॉइस का कहा जाता है, तो उसका ट्रांसलेशन का अलग रूल होता है। तो इस वजह से यहाँ पे प्रायः लिखा गया है, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पेज पे हमारे पास क्या था, तो नेक्स्ट पेज पे हमारे पास था कि अनुवाद के नियम। तो जितने भी टेंस होते हैं, जैसे हिंदी में व्याकरण के हिसाब से टेंस मतलब वाक्य की रचना होती है ना, इंग्लिश में जो होता है वो उसके लिए भी कुछ नियम होते हैं, ग्रामर का रूल तो होगा, व्याकरण के नियम होते हैं। तो वही अनुवाद का नियम है कि कोई भी वाक्य का जब हम अनुवाद करते हैं तो उसमें सब्जेक्ट, सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट आता है, ठीक है। और इसी सब्जेक्ट इसी क्रम में हमेशा अनुवाद होता है। अगर कोई प्रश्नवाचक वाक्य आ गया तो वर्ब पहले हो जाता है सब्जेक्ट से, हेल्पिंग वर्ब। तो इसके बारे में डिस्कस इंटेरोगेटिव जब आएगा तब कर लेंगे। अभी के लिए हम क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं कि सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट के हिसाब से इसी क्रम में हमेशा अनुवाद होता रहता है। एग्जाम्पल के लिए अफर्मेटिव का हमने लिखा था कि अफर्मेटिव क्या होता है, ऐसे वाक्य जो सकारात्मक होते हैं, मतलब उसमें नहीं वर्ड नहीं आता है, नेगेटिव नहीं आता है और साथ में इसमें प्रश्नवाचक चिन्ह भी नहीं आता है, तो ये अफर्मेटिव हो जाता है। तो इस काल के सकारात्मक वाक्यों का अनुवाद करने के लिए एक वचन करता है, एक वचन करते हैं यानी कि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ क्रिया में वर्ब में एस या यस लगाते हैं तथा बहुवचन कर्ता के साथ वर्ब में यस या यस नहीं लगाते हैं, वर्ब को ऐसे ही फर्स्ट फॉर्म जैसा रहता है वैसे ही लिख देते हैं। अब यहाँ पे जैसे कुछ एग्जाम्पल है, मैं पढ़ाता हूँ, आई टीच, तुम लिखते हो यू राइट, वह क्रिकेट खेलती है। तो आई टीच में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं तो इस बारे में डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो वीडियो फिर से देख ही सकते हो। यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं, सीधे आते हैं नेगेटिव पे। ये वाला रह गया था, जैसे कि स्ट्रक्चर सब्जेक्ट वर्ब में ऐसे एस लगेगा, ऑप्शनल है, ब्रैकेट में रखा गया है, मतलब कि अगर सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर होगा तो सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर होगा तो ऐसे ही एस लगेगा, और अगर सिंगुलर नहीं होगा तो ऐसे ही एस वर्ब में नहीं लगेगा, ठीक है। तो इस वजह से ये यहाँ पे रखा गया है। तो जैसे कि यहाँ पे लिखा है तुम सदैव झूठ बोलते हो, तो तुम सदैव झूठ बोलते हो, इसका जब ट्रांसलेट करते हैं हम तो ये हो जाता है हमारा। सबसे पहले तो इसमें सब्जेक्ट क्या होगा, तुम सदैव झूठ बोलते हो में सब्जेक्ट तो तुम होगा क्योंकि काम करने वाला झूठ बोलने वाले तो तुम हो, तो तुम का जो हो जाएगा वो होता है यू, ठीक है। बहुत अच्छी राइटिंग लिखाती है इसमें। तो अब एक वर्ड आया यहाँ पे सदैव, तो सदैव के लिए हम लिख देंगे ऑलवेज, you always. उसके बाद वर्ब क्या है हमारा, वर्ब है speak, S P E A K, speak. ये काम तो कर नहीं रहा है अच्छे से, तो एक काम करते हैं हम पूरा लिख देते हैं, लिखा हुआ रहेगा। वैसे भी इसका जब पीडीएफ मिलेगा टेलीग्राम पे आपको तो वहाँ पे आपके लिए अच्छा रहेगा कि लिखा हुआ मिल जाएगा। तो चलिए लिख देते हैं इसको। तुम सदैव झूठ बोलते हो का जो ट्रांसलेशन हो जाएगा वो हो जाएगा you always speak the truth, और ये कंप्लीट हो गया। उसके बाद सोनू प्रतिदिन विद्यालय जाता है, तो सबसे पहले इसमें सब्जेक्ट क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट हो जाएगा हमारा सोनू, तो सोनू लिख लिया। प्रतिदिन के लिए अब यहाँ पे डेली पहले भी लिख सकते हैं, एंड में भी लिख सकते हैं, तो लिख लेते हैं विद्यालय जाता है। तो वर्ब सब्जेक्ट के बाद हमारा वर्ब चाहिए, तो वर्ब क्या है हमारा, वर्ब है गो, तो सोनू गो, गो में एस या एस लगाएंगे तो एस लगाते हैं हम तो गोज हो जाता है, सोनू गोज टू स्कूल, फिर ऑब्जेक्ट लिख दिया और प्रतिदिन के लिए लग गया डेली, और ये कंप्लीट हो गया, ठीक है।
तो इस तरह से अच्छा से लिखा रहेगा तो ज़्यादा बेटर दिखेगा। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये सारे एग्जाम्पल तो कल ही हम डिस्कस कर चुके हैं दूसरे वीडियो में। और ये एक्सरसाइज वन जो दे रखा था, ये दे रखा था मैंने होमवर्क के लिए, और ये होमवर्क के लिए आपको पीडीएफ भी इसका मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पे, का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, देख लेना। और आज बात करने वाले हैं निगेटिव सेंटेंस के बारे में। चलो निगेटिव सेंटेंस के बारे में बात कर लेते हैं थोड़ा सा। तो इस काल के जो नकारात्मक वाक्यों होते हैं ना, उसका अनुवाद करने के लिए जो सिंगुलर सब्जेक्ट होते हैं हमारे, सिंगुलर सब्जेक्ट मतलब एक वचन कर्ता, डिस्कशन ऑलरेडी उसके बारे में हो ही चुका है। एक वचन कर्ता यानी कि ऐसे कर्ता जिसमें सिर्फ एक आदमी कोई काम करने वाला हो, तो एक वचनकर्ता के साथ हम लोग डज नॉट का यूज़ करते हैं। और जो प्लूरल सब्जेक्ट होते हैं यानी कि बहुवचनकर्ता, उनके साथ हम लोग डू नॉट का यूज़ करते हैं। प्लूरल सब्जेक्ट के साथ डू नॉट और सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ डज नॉट, ठीक है। तो और उसके बाद वर्ब जो आता है हमारा, वर्ब में एस ई आई एस हम लोग नहीं लगाते हैं। क्यों नहीं लगाते हैं? क्योंकि उसकी जगह पे भी मतलब हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे डज नॉट और डू नॉट आ गया ना, तो इस वजह से एस ई आई एस लगाने की जरूरत नहीं पड़ती। सबके साथ हम लोग सिर्फ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लिखते हैं, ठीक। तो अब नेक्स्ट लाइन क्या है कि एग्जाम्पल देख लेते हैं, कैसे एग्जाम्पल है। पहले इसका स्ट्रक्चर देख लो। स्ट्रक्चर है सिंपल सा, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट लिखो, सब्जेक्ट के बाद डू या डज लगा लो। डू, डू किसके साथ लगाएंगे? डू लगाएंगे हम लोग प्लूरल सब्जेक्ट के साथ यानी बहुवचनकर्ता के साथ। डज लगाएंगे हम लोग सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ यानी कि एक वचनकर्ता के साथ। उसके बाद नॉट लगाएंगे और उसके बाद जो भी ऑब्जेक्ट होगा उसमें वो ऑब्जेक्ट हम लोग लिख देंगे। तो अब यहाँ पे देख लेते हैं कि एग्जाम्पल में है क्या, मैं चाय नहीं पीता हूँ। अब मैं चाय नहीं पीता हूँ मैं तुम लोग खुद ही बता सकते हो कि बताओ मैं चाय नहीं पीता हूँ मैं सब्जेक्ट क्या होगा। सब्जेक्ट तो मैं, क्योंकि चाय पीने वाला या नहीं पीने वाला कौन है, मैं हूँ, तो इसका हो जाएगा आई। अब इसके बाद नहीं पीता हूँ नेगेटिव है तो डू नॉट लगाएंगे या डज नॉट लगाएंगे, डू या डज में से क्या लिखेंगे। तो आई के लिए मैंने यहाँ पे लिख रखा था, इसी नोट्स में है, जाहिर सी बात है वो भी पीडीएफ में मिलेगा। तो आई के साथ आई को हम लोग प्लूरल मानते हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट में, तो ये हो गया आई के साथ लग गया हमारा डू नॉट. अब उसके बाद है हमारा वर्ब। ओहो, इसमें वर्ब लिखना भूल गया था, चलो पहले वर्ब इसको लिख लेते हैं अच्छे से ताकि जब पीडीएफ मिले तो गलत ना मिल जाए। Plus V E R B, तो ये हो गया हमारा कंप्लीट। अब इसको कंप्लीट करते हैं। तो आई डू नॉट, अब वर्ब क्या होगा, वर्ब तो पीने का इंग्लिश क्या होता है, ड्रिंक होता है, तो D R I N K drink. क्या पीने की बात हो रही है, तो चाय पीने की बात हो रही है, वो हो गया हमारा object. I do not drink tea, इस तरह से ये कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वाला है वह अंग्रेजी नहीं पढ़ती है। अब यहाँ पे सब्जेक्ट कौन हो गया, वह। वह को क्या बोलते हैं, सी, मतलब ही भी बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे लड़की है हमें पता चल रहा है ना, पढ़ती है तो, तो इस वजह से सी लिखेंगे। तो सबसे पहले तो सब्जेक्ट लिख लेते हैं हम सी।
अब सी के साथ डू लगाएंगे कि डज, ये बताओ। तो मैंने बताया था कि सिंगुलर सब्जेक्ट की पहचान कैसे होती है, तो ही, सी, इट या फिर कोई नाम रहेगा तो सारे के सारे सिंगुलर सब्जेक्ट होते हैं। तो यहाँ पे सी के साथ हो जाएगा does, she does not. Short में इसको डजेंट भी बोलते हैं, तो डजेंट भी लिख सकते हो, पढ़ सकते हो, बोल सकते हो। शी डज नॉट. उसके बाद अंग्रेजी पढ़-, पढ़ने की बात हो रही है, वर्ब तो हमारा पढ़ना ही है, तो शी डज नॉट रीड, क्या पढ़ने की बात हो रही है, तो वो हो जाएगा हमारा ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट हो गया English, E N G L I S H. और इस तरह से फुल स्टॉप लगाओ और ये हो गया हमारा कंप्लीट, ठीक है। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब ये तो सिर्फ एग्जाम्पल था, अब देख लो होमवर्क में क्या दिया है। यहाँ पे कुछ और एग्जाम्पल हैं वो भी डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद होमवर्क देखेंगे। एक्सरसाइज टू में होमवर्क में क्या देना है। जैसे कि मैं कबड्डी कभी नहीं खेलता हूँ। अब कभी नहीं वर्ड अगर आ जाता है तो उस कंडीशन में नहीं, नहीं के लिए तो नॉट लिखते हैं हम लोग, लेकिन कभी नहीं आ गया तो उसके लिए हम नेवर वर्ड यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे लिख लेते हैं हम, मैं कबड्डी कभी नहीं खेलता हूँ, मैं सब्जेक्ट क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया आई, यानी कि मैं। उसके बाद कभी नहीं, यहाँ पे डू नॉट या डज नॉट नहीं लगेगा, यहाँ पे सीधे सीधे लग जाएगा नेवर, आई नेवर. उसके बाद प्ले वर्ब आ गया क्योंकि डू नॉट की जगह पे ही नेवर आ गया हमारा, तो आई नेवर प्ले, क्या खेलने की बात हो रही है, कबड्डी खेलने की बात हो रही है, तो इसलिए ये कबड्डी इसके बाद आ गया। आई नेवर प्ले कबड्डी, मैं कबड्डी कभी नहीं खेलता हूँ, ये हो गया कंप्लीट। इसमें डू नॉट क्यों नहीं आया, क्योंकि समझ सकते हो यहाँ पे सिर्फ नहीं नहीं है, यहाँ पे कभी नहीं है। अजीब सा साउंड कर रहा होगा लेकिन समझ सकते हो, अच्छे से सुनोगे तो समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट है हम तुम कुछ नहीं करते हो, तुम कुछ नहीं करते हो, ठीक है। तो इसका ट्रांसलेट देखो कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले तो तुम का लिखेंगे, तुम का इंग्लिश क्या हो जाता है, तुम का इंग्लिश हो गया यू. अब नहीं तो आ रहा है इसमें, लेकिन यहाँ पे नहीं नहीं है, सिर्फ कुछ नहीं है, तो इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं कि कुछ नहीं को ऑब्जेक्ट समझ सकते हैं। तो अगर हम कुछ नहीं को ऑब्जेक्ट समझते हैं तो ऑब्जेक्ट, तुम ऑब्जेक्ट करते हो, यानी कि तुम कुछ नहीं करते हो। कंफ्यूजन वाला है, ध्यान से सुनोगे समझ में आएगा, ठीक है। तुम कुछ नहीं करते को दो तरीके से कर सकते हैं। पहला तो यू डू, यू डू मतलब तुम करते हो, क्या करते हो, कुछ नहीं, तो लिख देंगे नथिंग, कुछ नहीं की English nothing, you do nothing मतलब तुम कुछ नहीं करते हो, ठीक है। और इसका एक और तरीके से हम कर सकते हैं, वो हो जाएगा you do not, you do not, तुम नहीं, ये हो गया तुम नहीं। यू डू नॉट के बाद प्ले, प्ले लगा देंगे तो हो जाएगा तुम नहीं खेलते हो। यू डू नॉट के बाद रन लगा देंगे तो तुम नहीं दौड़ते हो, और यू डू नॉट के बाद डू लगा देंगे तो हो जाएगा तुम नहीं करते हो। तुम नहीं करते हो क्या, तो तुम कुछ नहीं करते हो, तो you do not do anything. और ये हो गया इसका दूसरा वाला ट्रांसलेशन। तो इस वजह से कन्फ्यूज़न भरा था, इसलिए मैंने इसको एग्जाम्पल में रखा था। और फिर से एक बार बोल दे रहा हूँ, याद दिला दे रहा हूँ, वीडियो यहाँ तक अगर देख पाए हो तो इसका जो नोट्स है पूरा का पूरा, जैसा कि यहाँ पे पेज बाय पेज दिख रहा है ना, ये सारा का सारा मेरे telegram channel saksham classes पे मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो देख लेना।
वहाँ से फ्री में मिलेगा, कोई पैसा वैसा नहीं लग रहा है, तो आराम से देख लेना। नेक्स्ट है आंसू तुम्हें पसंद नहीं करती है। तो आप समझना, सबसे पहले सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट को पहचानना अभी तक में तो आ ही गया होगा, हम बार बार डिटेल में बात कर लेते हैं ताकि अच्छे से समझ सको। आंसू का सब्जेक्ट लिख लिया आंसू। अब डज नॉट लगाएंगे क्योंकि स्ट्रक्चर में ही हमने लिख रखा था does not, does not, Aasu does not. अब क्या करने की बात है, वर्ब क्या है, पसंद करना। तो पसंद करने की इंग्लिश होती है like, Aasu does not like. उसके बाद लास्ट में हमारा क्या हो जाएगा, किसे पसंद नहीं करती है, तुम्हें पसंद नहीं करती है, तो तुम हो गए ऑब्जेक्ट, तो लिख दिया you, Aasu does not like you, और ये हो गया हमारा कंप्लीट, ठीक है। और अब इसके बाद हमारे पास क्या बचा, इसके बाद हमारे पास बचा ये एक्सरसाइज टू, बोर्ड पे दिख रहा है, आराम से इसे नोट कर लो और प्रैक्टिस करो। इसका सॉल्यूशन, एक्सरसाइज वन का सॉल्यूशन मैंने अभी नहीं दिया, एक्सरसाइज टू का सॉल्यूशन भी अभी नहीं दूंगा। जब प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस खत्म हो जाएगा, टोटल छः एक्सरसाइज मैंने रखे हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में, और छः जब कम मतलब नेक्स्ट में जब नेक्स्ट क्लास में जब इंटेरोगेटिव पे डिस्कशन करेंगे तो उसमें दो या तीन एक्सरसाइज मिल जाएंगे, और एक लास्ट में मिसलेनियस है, यानी कि सारा का सारा मिक्स करके एक्सरसाइज है। ये सारा का सारा एक्सरसाइज सारे पीडीएफ में आपको मिलेंगे और वो पीडीएफ के लास्ट में सारे एक्सरसाइज का सॉल्यूशन भी मिल जाएगा। तो अब अगर तुमको लगे कि हाँ ज़रूरत है तो फिर से एक लास्ट बार बोल देता हूँ इस वीडियो में लास्ट बार कि telegram channel पे मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके डाउनलोड कर लेना। अगर अदरवाइज़ मेरा नंबर अगर है तो तुम उस पर नम कॉल करके, कॉल करने के नहीं, व्हाट्सएप के मैसेज करो, उस पर भी मैं पीडीएफ भेज दूँगा, और जो लोग कनेक्टेड हैं उनको ऑलरेडी मैं भेज ही देता हूँ, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलता हूँ मैं नेक्स्ट क्लास में इंटरोगेटिव सेंटेंस के साथ, तब तक सीखते रहो।